Hi girls this is me Sukhpreet once again welcome you all to my channel आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी 5 best lipsticks of 2018 and 5 worst lipsticks of 2018 So मैंने last year बहुत सारे lipsticks पचेस किये, बहुत सारे makeup products पचेस किये, कुछ makeup products मेरे पास PR के लिए भी आए और जो lipsticks मैंने पचेस की है खुद से उन में से मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ 5 best lipsticks और 5 worst lipsticks तो overall आप मेरा makeup collection देखना चाहते थे, तो बहुत जल्दी makeup collection का वीडियो भी आ जाएगा और आज की वीडियो में मैं आपको lipsticks का collection तो जरूर दिखा दूगी, तो first of all ये देखे, ये है मेरी सारी lipsticks की collection so box अभी आपको इतना neat नहीं दिख रहा होगा, but overall जितनी भी मेरे पास lipsticks हैं, सारी के सारी इसी में है, crayon, liquid, bullet lipsticks, all are in this only and overall I think 55k around lipsticks हैं इस box के अंदर, so वो मैं आज आपके साथ ये सारी तो नहीं शेयर कर पाऊंगी, और नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा कि कौन से कौन से lipsticks हैं, लेकिन मुझे लगा कि मैं आपके साथ 5 best, मेरी most favorite lipsticks और 5 worst purchases जो मैंने 2018 में की lipsticks की वो शेयर कर दूँ ताकि अगर आपको एक आइडिया चाहिए या आप भी उन आपको पैसे नबरबाद करते हैं जैसे कि मैंने की हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और चैनल को कर लेजए सब्सक्राइब और प्रेस कर लेजे बाल अइकन को ताकि फ्यूचर वीडियो को भी देख सके तो शुरू करते हैं, अब सबसे पहले एक फेवरेट बताती हूँ बेस्टिक और साथी साथ एक वर्स्ट ऐसा गरते हैं बेस्ट जो है मैं आपको इस हिसाब से बताऊंगी कि अगर मैं मेकप कर रही हूँ, रेडी हो रही हूँ तो सबसे पहले मेरा हाथ कौन सी लिप्स्टिक पे जाएगा फर्स प्रेफरेंस, फर्स इस दा मोस्ट फेवरेट और इट गोस डाउंवर्ड और जो वर्स्टिक है उनका वर्स होने का कारण में आपको साथ साथ में बताती जाओंगी क्या कारण है जिसकी वज़ा से ये मेरी वर्स्ट लिस्ट में है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, I really don't like पसंद नापसंद का क्या कारण है वो साथ साथ बताती जाओंगी तो सबसे पहले मेरी most favorite जो लिप्स्टिक है वो है from the brand Miss Claire इस लिप्स्टिक को नापसंद करने का मुझे नहीं लगता किसी के पास भी कोई कारण हो सकता है ये सबसे affordable lipsticks है, liquid creamy matte इनका जो creamy इनका texture है, lip creams है, इनका पूरा नाम है Miss Claire Soft Matte Lip Cream ये exact dupes है, NYX के matte lip cream का, अगर आप जानते है, NYX के matte lip creams है, उनका retail price है $6.50 ये lipsticks आपको असानी से $200 तक मिल जाएंगी, $190 तक मिल जाएंगी, मैं इनको wholesale store से purchase करती हूँ, तो मुझे $160 में मिल जाती है overall मेरे पास इस lipstick के 5 different shades है, जो कि मैंने अलग से Miss Claire का haul आपके साथ share किया था, काफी time पहले उसमें मैंने दिखाय थे these are the lipsticks जिनके उपर सबसे पहले मेरा हाथ जाता है, I'm gonna show you all the 5 shades which I have, shade number 50, 05, 19, 20 and 28, pink and corals and nude shades हैं मेरे पास so, इनका formula लिप्स के उपर इतना light है, I thought I'm wearing also shade number 20, I think, yeah, I'm wearing shade number 20 इनका formula इतना light है, long lasting नहीं है यह but इनका formula जो है, यह texture जो है, lips के उपर इतना light है कि आपको heavy feel नहीं होता है and इनमे color variety भी बहुत है, so you get all the prettiest color in this brand अब चलते हैं एक मेरी next worst purchased, सबसे पहली जो worst purchased मुझे लगा कि last year जिसके उपर मैंने पैसे वेस्ट कर दिये हैं, वो हैं यह NY Bay के lip crayons, they are meat matte lip crayons, now जब मैंने इनको purchase किया था, मैंने इसके उपर वीडियो भी किया था, मुझे इनके texture से कोई problem नहीं थी अलग-अलग, मैंने मेरे पास almost 4 हैं इसके shades, and अलग-अलग shades का texture अलग-अलग है, लेकिन मेरी biggest problem इनके साथ यह है, 125 या 35 रुपए के आते हैं, but the thing is, फहले तो packaging इतनी बेकार है, look at this, यह ऐसे ही आया था, और मैंने इसको use भी नहीं किया उसके बाद बहुल जादा, आपने like, अगर आपने rotating नहीं बनाया, तो आप cap में शापनर दे देते हैं, वो भी नहीं है, मतलब मेरे पास, यह ADS का lip crayon है, जो 80 रुपए का है, and it is also rotating, see this, rotating, so आपको problem नहीं होती, आप product को अपने साथ carry कर सकते हो, you love to use it, but यह rotate नहीं होते, इसको sharpen भी करना इतना मुश्किल है, मेरे पास बड़ा वाला sharpener है, उसमें भी मैं ट्राइ करके देख चुकी हूँ, यह sharpen नहीं होता, so maybe इनकी website से ही purchase करना पड़ेगा, I really don't know, मैंने इनको try करने की कोशिश ही नहीं की, जितना consume हो सकता था कर लिया, उसके बाद यह पड़े हुए है, and I really, that this is the first thing, जो की मेरी first worst purchased रही है, in last year, क्योंकि एक तो यह rotate होते है, packaging इनकी यह है, and you can't use them, like, पूरे का पूरा ऐसे ही पड़ा हुए है, तो अगर आपके पास मुझे बता सको तो पता लोगी कौन से sharpener में शापन होंगे, क्योंकि मेरे बावाला जो sharpener है, उसमें भी यह sharpen नहीं हो पाते हैं, so this is the first worst purchased, and moving on to the next best lipstick which I have is, आज का वीडियो फ़रा लंबा हो जाएगा, so please bear it, moving on to my next second favorite lipsticks is from Maybelline, now Maybelline के मेरे पास almost five different lipsticks है, Maybelline मेरे बहुत सारी कि एक red shade है, and if you guys want to see the swatches also, I think I should show you the swatches, कि कैसी है यह lipsticks, so say this is a bright pink color, oopsie, I broke my Maybelline lipstick, oopsie, so okay, so यह है flaming fuchsia color, जो कि बहुत ही pretty party wear pink color है, then I have this color which is rock the coral, and उसके बास मेरे पास है Maybelline का जीजी हदीद, like this is also, all these are my second favorite, I can say यह सारी के सारी second number पे हैं, यह सारे के सारे shades, because after Miss Claire, this is the second brand, which I go to, to pick up the lipstick, उसके पास यह है, powdery matte, powdery matte मुझे ज्यादा पसाद नहीं है, क्योंकि यह dry lips को और जादा dry दिखाती है, so it's okay okay kind of, and last है मेरे पास Pink Wink, so यह है Maybelline की तरफ से, यह पांच lipsticks और पांचों की पांचों मेरी बहुत favorite है, क्योंकि तो affordable range में आ जाती है, color show collection अपको, अगर आप सेल पे चेक करो, तो 230, 240, 250 तक भी मिल जाती है, so it's good, long lasting effect है, so that is why Maybelline is my second favorite lipsticks, comes, okay, so moving on to the second worst lipsticks purchased, last year, and I have to look, huh, is this, Nelf, it's Nelf USA The Miami Stick Lipstick, आप देख सकते हैं, यह अभी तक packaging में पड़ी है, जिसका कारण यही है, क्योंकि मैं इसको यूज नहीं करती है, इसलिए यह अभी तक packaging में पड़ी है, परस्ट अपॉल, जब यह मेरे पास आई थी, तो broken आई थी, and second, मुझे इस lipstick का texture सम में ही नहीं आया, इतनी जादा dry है, लिप्स को बहुत जादा dry कर देती है, अप्लाई करना भी मुश्किल है से रगड़ना पड़ता है, चीक्स के ऊपर, and इसलिए मैंने इसको यूज नहीं किया, and बस यह पड़ी है, as it is, so this was the waste of money for me, so yeah, this was the second worst lipstick, moving on to the third most favorite lipsticks, mine is from NY Bay, ऐसा यह जो liquid matte lipsticks है, यह मुझे बहुत ही पसंद है, no doubt liquid matte lipsticks, lips को dry out करती है, अगर आप lip balm लगा लें, lip gloss लगा रहें, तो they are good to go, मेरे पास अर्मूस्ट इनके चार अलग-अलग shades है, और most of the time, आप जो पूछते हो, प्यारा सा pink color कॉन सा है, तो वो यही है, sitcom special NY Bay, उसके लाबा मे 3rd favorite, you know, lipsticks, I really like them, I use them, so yeah, that's why they are my favorite, and moving on to the 3rd worst lipstick, now 3rd worst purchase from last year, or 3rd worst lipstick which I have from last year, is from this, like the brand My Glam, the reason I don't like this lipstick is, first of all, it's very highly priced, second, it is dual, I mean, it has two options, on one side is lipstick and on the other side is lip gloss, only reason of not liking this is the price, price is very high, I don't remember exact price but I am going to attach it here, I know it's highly priced, that is why I thought that in this price, quality is much better, the color is also sheer, this color I have, so it's not that, you see, it's shiny, it's a little shiny and if it's soft, so it's not my worst list, it's probably not in my worst list, but it's because of the price, I use it, I mean, I use this lip gloss, I can use it, I can use it, because I don't like the shade, the way it looks like, okay, moving on to my next favorites, my next number 4 favorites are from SQ, they are Sturkwerd liquid matte lipsticks, so I have almost 6 shades, and again, the shade that I use a lot of times, that is shade number 2, can I borrow a kiss, and this is the shade which can go to every skin tone, if your color is soft, and if you are looking for a pink color, you should try this shade, it's a very hip and pretty color for Indian skin tones, and I like it, their formula is a little dry, but still I can work with that, and this is my next favorite lipstick, Sturkwerd ki ki, in all their colors, but number 2 is my most favorite shade, and yeah, that's why I like it, and the next worst lipstick, which I have is from the brand Color Essence, Color My Spirit, this is also in the packaging, because I don't like to use it, the reason, it's affordable, this price is very cheap, I bought affordable lipsticks, which I purchased from Naika, and in that way, I ordered all these lipsticks, like Nelf USA, and Color Essence, with this lipstick, the problem is its smell, I don't like it, this smell is like this, actually, you know, if we go back 15 years, then that time, when the lipstick was made, and it was like this, I don't know, who is it, I don't know, so, my irritation bhi hothi hai, color to kaafi pretty laga tha, it's like this, it's like this, you know, brown color, nice, lagega my skin tone ke oopar, lakin, utni kuch long lasting bhi nahi hai, lakin, mujhe is ki smell se baut problem hai, as it is, padi hoi hai, nahi ki nahi, and moving on to my last favorite, and last favorite yeah, is from the brand, oops, sorry, from the brand Wet n Wild, so, ye hai Wet n Wild ki catsuit lipstick, price hai is ka kuch 4.99 rupees, har maine mein worth hai 4.99 price, is lipstick ke liye, padi piyara, ek toh is ka brush, angular shape, I love it, angular hone ke saath saath, is me curve hai, texture itna light hai, ki aap, jab is lipstick ko lagaate ho, toh, lagta hai ki aapke lips ka color hi waisa hai, itni achi tarah se ye lips me merge ho jati hai, and long lasting hai, khate ho, peet ho, toh bhi 8-9 ghande tuk raha jati hai, mere paas joo shade hai, give me mocha, and this is a pretty color for my, like mere jasa, agar aapka skin tone hai, aapko nude brown lipsticks chayye, give me mocha, wet n wild catsuit lipstick, bohat hi piyara sa color hai, jab aap dark, you know, eye makeup koro, or uske saath ye lipstick lagao, immediately aapka joo look hai, woh, you know, upgrade ho jayega, you start looking, you know, sophisticated, so this is a sophisticated color, and it can, you know, enhance your overall look, you can add a touch of sophistication in your look, by using this lipstick, and I love it, and mere hi saap se, yeh number 3 pe hoonhi chayye thi, mene isko last dikhaa, kyunki mene isko dhekhna hi bhool gai, abhi tak mene baas iska eki shayde hai, aur iske or shayde muche purchase karne hai, kyunki mene flipkart ki kisi sale ka wate kar rahe hong, sale mein baut kum price me mil jate hai, and if you can get something at less price, why to waste more money on that? and number 5 pe meri last worst lipstick joh hai, woh hai from the brand blue heaven, aur yeh hai blue heaven ki rolling pink lipstick, karan iske liye koji aisa jabardast karan nahi hai, ki isme kuski packaging mein problem hai, yeh wo, but only one reason is that I am not happy with the color I got, aur isme bhi brand ka toho issue nii hai, meinne online order kiya tha, muhje color pasand nahi aya, sirep ehi yeh reason hai, ki yeh madri, non usable lipsticks me, so yeh ta aaj ka video, jis meh meinne aapke saath share kiye, meri lipstick collection meinse, koonse colors, meri saare favorite hain, koonse brands meri favorite hain, koonse meri favorite nahi hain, best and worst, mehne aapke saath share kiya, from the year 2018, so agar aapko yeh video paasand aai hai hai, to isko like zaroor karna, share zaroor karna, meri saath comment section mein share kar sakti ho, mehne jopne best experience share kiya, kya usme se aapne bhi koji lipstick try ki hai, yaa joh mehne worst lipsticks share ki hai, uske baare meh aapka kya review hai, kyunki yeh mehre personal review tha, muhje asa laga, joh mehne share kiya hai, agar aapko bhi kuchh asa hi lagta hai, mehne saath comment box mein share kijiye, and that's all for today, and bohut jalda aapko baki ka makeup collection bhi dikhaa dungi, so keep watching my channel to see more videos like this, till then bye, take care.